बूत प्रेतों और अपसमानने विश्यों के होने पर चैनल कोई दावा नहीं करता और नाई प्रुचान करता है आज बेन का फ्यूनरल था उसे दफनाने के लिए कॉफिन में कीले ठोकनी शुरू ही की गई थी कि अचानक कॉफिन के अंदर से सोर सोर से उस पर हाथ पैर मारने की आवाजें आने लगी सारे लोग पूरी तरह से डर गई थे कुछ औरती तो वहाँ बेहोश भी हो गई और रोजलीन चीखने लगी बेन जिन्दा है बेन जिन्दा है प्लीज कोई उसे कॉफिन से निकालो कॉफिन को खोला गया तो बेन बड़ी बड़ी आँखें किये सांस लेने को बड़ा सा मूँ खोले उठके बैट गया सारे जान पैचान वाले उसे चाहने वाले सब के प्यार को तुरंद डर ने मार दिया उसकी बीवी रोजलीन भी चार कदम पीछे ही आटी बेन अपना हाथ रोजलीन की और बढ़ाए कुछ कहना चाह रहा था रोजलीन एका खरीब बार सुनना चाहती थी कि बेन क्या कहना चाहता है लेकिन फिर बिना सांस के हाथे हाथे एक दम से जैसे बेन का दम एक बार पहर से गोटा और वो वापस कॉफन में गिर गया इतना सब कुछ देखने के बाद आस पास लगी भीड धीरे धीरे कम होने लगी एक आदमी डरते हुए उस कॉफन के पास गया और बेन को दोबारा चेक किया तो पाया कि उसकी धाड़कने हमेशा हमेशा के लिए लुट चुकी थी उसको आखिरकार दफन करके सब लोग वापस अपने घार की ओर गए रोजलीन रास्ते भार यही सोचती रही कि बेन जिन्दा था भी या नहीं आगे क्या होना है यह कोई नहीं जानता था बेन की मौद के बाद रोजलीन को देखने वाला कोई नहीं था एक महीने पहले ही उनकी शादी को दो साल पूरे हुए थे और आज रोजलीन दुनिया में एक बार भेर अकेली थी रोजलीन बड़े से आलिशान बंगलो में अकेली थी नौकर काम का हतम करके चले गए थे अकेले अपने कमरे में ही टीवी देखते देखते रोजलीन कब सो गई उससे पता ही नहीं चला बार बार वही बेन के फ्यूनरल का नजारा उसकी आँखों के सामने से गुजर जाता और अचानक उसकी नीद खुल जाती लाक कोशिशों के बाद रोजलिन को दुबारा नीद आई लेकिन कुछ ही दे में उसकी नीद तूटी एक आवाद से उठके रोजलिन ने सबसे पहले खेड़की से जहागा तो पाया की गार्डन में कोई नहीं था दुबारा सोने गई तो ठीक से नीद नहीं आई अगले दिन पूरे वक्त लोग मिलने और दुग चताने आते रहे और रात को जब रोजलिन सोने गई तो उसकी नीद में शुरू हुई एक पर भेड़ से वही सारी बुरानी आवाजे लोजलिन ने देखा कि वो कब्रस्तान में है और बेन का कॉफिन सामने उसकी ग्रेव में है लोग उसमें मुठी मुठी मिट्टी डाल रहे हैं और एक आदमी उसी हालत में कॉफिन पर कीले ठोक रहा है आस पास चमा सारे लोग मिट्टी डाल के जाने लगे और कॉफिन पर कीले ठोकने वाले उसादमी ने पलट कर रोजलीन से कहा आप भी एक मुठी मिट्टी डालिए और उसादमी का चेहरा देखते ही रोजलीन चीखती हुई अपनी नीम से जागी क्योंकि वो कोई और नही बेन ही था ये सपना शायद एक बार देखती तो बोला भी देती रोजलीन लेकिन अगले एक हफ़ते तक यही एक सपना और यही आवाज रोज रोज सुनाई देती रही आखिरकार उससे रहा नहीं गया शायद उसका बेन जिन्दा था शायद कुछ ऐसा था जो उसे पुकार रहा था वो वापस ग्रेवियार्ड पहुची और फादर से बहुत मिन्नते करके सारी बात बता कर उसने कबर दोबारा खुदवाई कॉफिन निकाल के खुलवाया तो देखा बेन की लाश उस कॉफिन के अंदर नहीं थी कॉफिन खाली था ऐसा कैसे हो सकता था लाश कैसे कहीं जा सकती है रोजिलिंग के समझ में कुछ नहीं आया लेकिन इतना जरूर याद था कि जब बेन को यहां गफनाया गया था तो उसके हाथ में उसकी घड़ी वेडिंग रिंग और गले की चेन थी शायद उसकी लाश इन्ही चीजों के लिए गायब की गई हो रोजिलिंग ने तुरंट इसकी रिपोर्ट पुलिस में करवाई पुलिस ने मामले में रिपोर्ट ड़्ज की और सब के बयान लिये और उसके बाद रोजिलिंग परिशान सी वापस घर की और निकल पड़ी घर पहुचने के बाद रोजिलिंग ने जब दर्वाजा को खोला तो उसे समझ आया कि डर किसे कहते है पूरे घर में छट पर और दिवारों पर हर जगह सिवाए नीचे फर्ष के मिट्टी से जूतों के ऐसे निशान बने थे जैसे कोई समीन पर नहीं घर की दिवारों और छट पर टहल कर गया हो कबरिस्तान में बेन की लाश का कॉफिन में ना होना और इस वक्त घर में दिवारों और कमरे की च्छट पर मिट्टी से जूतों के निशान देखकर रॉजलिन को समझते देर नहीं लगी कि ये सब क्या था वो तुरंट घर से बाहर वापस निकली और अपनी एक सहेली को फोन किया और उसके आने तक रॉजलिन बाहर ही बैठी रही उसके आते ही रॉजलिन ने उसे पूरी बात बताए तो उसकी दोस्त रॉजलिन को समझा बुझा कर वापस घर के अंदर ले गई इस वक्त घर की दिवारों और कमरे की च्छटों पर पैरों के निशान नहीं थे जिसे देखकर रॉजलिन की आँखें बड़ी बड़ी हो चुकी थी रॉजलिन बहुत ज्यादा डरी हुई थी और इतने दिनों से वो ठीक से सूई भी नहीं थी रॉजलिन अपने कमरे में सोने को तयार नहीं थी इसलिए वो अपने दोस्त के साथ ही दूसरे गेस्ट्रूम में जाके सोने को लिटी तो कुछ तेएर के बाद सोते हुए उसे एक आवाज सुनाए थी रॉजलिन का पलंग बॉक्स बेट था जिसके अंदर से कोई सोर सोर से नौक कर रहा था और एक घुटी सी चीक की आवाज आ रही थी रॉजलिन उठी और उसने इधर उधर देखा तो उसे कुछ दिखाई नहीं दिया लेकिन अपने कमरे में अपने बेट के किनारे से एक आत्री हुई आवाज उसे सुनाए थी रॉजलिन चीक कर बेट से उतने ही जा रही थी कि उसका बेट हवा में आवाज करता हुआ उठा और चिलाती हुई रॉजलिन और तेज चिलाने लगी उसका पलंग हवा में उठा और रॉजलिन की चीक के साथ ही उसका बेट समें पर सोर की आवाज के साथ किरा रॉजलिन कमरे से बाहर जीखती हुई भागी और बाहर निकल के उसने देखा कि उसकी सहेली रॉकिंग चेर पर बैठी थी और फिर हवा में अच्छानक से उठकर समीम पर कर जाना रॉजलिन ने जैसे ही अपनी सहेली का हाल देखा वो तुरन भागी बाहर और दर्वाजा खोल कर अपनी घर के में गेट तक पहुचे होगी कि तम ही उसके दोस्त की आवाज आई अरे सॉरी रॉजलिन मुझे आने में टाइम लग गया क्या गरू यार टैक्सी नहीं मिल रही थी ये इतना सब कुछ शायद रॉजलिन के लिए कुछ ज्यादा ही हो गया था वो बेहोश होकर वहीं जमीन पर गिर पड़ी जब घोटन से हलकी हलकी नीम खुली तो वो हाथ पैर चला नहीं पा रही थी सांस लेने में गोटन बहुत ज़्यादा हो रही थी रॉजलिन को उसको बस सांस लेनी थी लेकिन एक मुठी हावा भी मिलना मुश्किल हो रहा था रॉजलिन को हाथ पैर मारते वे समझ आया कि ये घोटन और हाथ पैर ना हिल पाना इसलिए है क्योंकि वो एक कॉफिन के अंदर बंद है इसकी बुरी तरह खट-खटाते रहने से आखिरकार कॉफिन खुला और रॉजलिन हाव दी हुई पूरी तरह उठकर बैठी सासे ठीक हुई तो रॉजलिन ने देखा उसकी वही सहीली खड़ी मुश्करा रही थी और रॉजलिन से कह रही थी ओ माइग गॉड रॉजलिन तुम सिंदा हो आ जिस्ट था लॉस्ट यू रॉजलिन तुरंट उठकर कॉफिन से निकली और सीधे कबरिस्तान के बाहर भागी कबरिस्तान से बाहर निकलते ही रॉजलिन को जैसे पता था कि उसे कहा जाना है अगर इस वक्त उसे जिन्दा रहना है और सुकून से रहना है तो वो वहाँ से सीधे अपने बॉइफरेंड के घर गई लेकिन वहाँ भी पहुँचके उसे लगा जैसे दोड़ अभी और बाकी है क्योंकि वहाँ ताला लगा हुआ था कुछ दिर वही पर दर्वाजे के पास पैठे रहने के बाद रोजलीन ने इधर उधर पूच ताच की तो पता चला कि उसका बॉइफरेंड रॉबी कहीं बाहर नहीं गया था बलकि वो मेंटल असाइलम में बन था इस वक्त उसका वहाँ इलाज चल रहा था एड्रस लेकर वहाँ पहुची तो रोजलीन और रॉबी एक पार फेरामने सामने थे रॉबी के चेहरे पर हासी थी रोजलीन को उसने जो कहा उस पे रोजलीन को यकीन करना थोड़ा मुश्किल लग रहा था क्योंकि रॉबी ने उससे बताया कि वो उससे प्यार नहीं करता और उसके हस्बिन के मर जाने के बाद उससे शादी भी नहीं कर सकता उसे दरसल सैंडरा पसंद है और वो उसी के साथ रहेगा इतना कहके रॉबी मुड़ा और चलते हुए बाहर चला गया रोजलीन ने अचानक कुछ देखा रॉबी को तो मेंटल असाइलम की ड्रेस में होना चाहिए था लेकिन वो वो सूट बूट में था रॉबी जाते जाते मुस्कराया और दिवार पर शीशे की तरफ इशारा करके गया रोजलीन ने शीशे में देखा तो पाया असाइलम में पेशिंट रॉबी नहीं वो खुद थी असाइलम की ड्रेस में रॉबी नहीं वो थी और पागल रॉबी नहीं वो थी रोजलीन वहाँ से भागती हुई अंदर की ओर गई रोती बिलक्ती चीपती चिलाती और जो एक बिस्तर उसे खाली मिला वो उसी पर बैट गई और सोचने लगी कि वो यहां कैसे पहुँचे और उसके साथ यह सब क्या हो रहा है कि ठीक तब ही उसके बैटने के थोड़ी देर बात वो बिस्तर हवा में उठा और नीचे के फड़ा रोजलीन का चीखना चिलाना बंद ही नहीं हो रहा था उसकी चीखे उसका रोना सब कुछ ऐसा लग रहा था जैसे कोई आंधी है जो सब कुछ बरबाद किये चली जा रही है इससे सिर्फ एकी चीज और हुई असाइलम मालों ने उसको सीधे एक ऐसे कमरे में ले जाकर बंद कर दिया जहां अचानक ऐसा लगा कि पूरी जुनिया से कोई वास्ता न हो क्योंकि उस कमरे में रोजलिन को न तो कोई आवाज बाहर से आ रही थी और नहीं उसकी आवाज बाहर जा रही थी रोजलिन शायद पागल सी हो गई थी रोजलिन की चीख पुकार सुनकर उसे मेंटल असाइलम वालों ने एक अधेरे और चोटे से कमरे में बंद कर दिया था जहां उसे बाहर की कोई आवाज सुनाई नहीं दे रही थी और कमरे के अंदर एक तम अधेरा रोजलिन का इतना बुरा हाल जिन्दगी में कभी नहीं हुआ था क्योंकि उसमें बहुत ही ऐशो आराम की जिन्दगी जी थी अजीब तूटा पूटा ओबर खाबर सा फर्ष था कमरे का और लेटने का विस्तर भी दिवार पे बना था जैसे ट्रीन की बर्थ होती है रोजलिन की चीखें धीरे धीरे अब बंध हो चुकी थी हम उसे टर परिशानी इन सबसे कहीं ज्यादा भूख लग रही थी कुछी देर के बाद उसके कमरे का दर्वाजा खुलने की आवाज होई दर्वाजा खुला और एक लेडी कॉंस्टेबल ने उसे साथ चलने का इशारा किया रोजलिन वहाँ से बाहर निकली तो देखा कि वो दरसल किसी मेंटल असाइलम में नहीं वो तो जेल के अंदर थी रोजलिन का दिमाग धीरे धीरे और ज्यादा खराब होते जा रहा था काफी साल पहले रोजलिन बेन से मिली थी बेन अच्छी तरह सेटल बिजसमेन था और शादी के लिए एक लड़की ढून रहा था रोजलिन से मिलने के बाद दोनों ने शादी कर ली रोजलिन बेन के बैसे उड़ाए चली जा रही थी लेकिन पिछले कुछ दिनों से तो हद हो गई थी रोजलिन बैसों को पानी की तरह भाय जा रही थी बेन को कुछ सूझा तो वो एक दिन उसके पीछे पीछे हो लिया और तब चौंक या जब रोजलिन की गाड़ी बेन के उसी दोस्त रोबी के घर के बाहर रुकी जिसने दोनों को मिलवाया था रोबी और रोजलिन एक दूसरे को कई सालों से जानते थे दोनों एक ही जैसे पैसों के भूखे थे उन्हें बेन के पैसों से मतलब था बस बेन ने जब दोनों को एक साथ पकड़ा तो रॉबी ने बातों बातों में बहला भसला के उसे खेड़की से नीचे भैंक दिया और मामला सिसाइट का दिखाया गया लेकिन अब अब क्या रॉजलिन खाने के लाई में लगी हुई थी प्लेट लेकर चुप चाप कदम आगे बढ़ाये जा रही थी खाना खाने के बाद रॉजलिन को वापस उसी कमरे में बंद कर दिया गया रॉजलिन जमीन पर ही लेटी हुई थी जब उसे एक आवाज अपनी दाई तरफ से सुनाई थी रॉजलिन अधेरे में देखने की कोशिश करने लगी लेकिन तब ही उसकी बाईं योड से भी वही आवाज आने लगी आवाज धीरे धीरे रॉजलिन के करीब आने लगी और करीब आते आते अचानल तो संधेरे में रॉजलिन को और एक आवाज सुनाई थी और आखेर में पर ही वही आवाज जो रोज सोने के पहले वो सुन्दी थी उसने दोबारा और आखरी बाद सुने ये आवाज पैन की थी जिसने कहा चलो रोजी तुम्हारा टाइम हो गया है अब आव चानलicking को खड़े बाद सुन्दी थी पारोजी थी पारण बाल गार आळवाज पारा फिरे वही आवाज प्लेज दोबारा आवाजी झाल झाल